हेलो फेंड्स वेलकम बेक टु माई चैनल टेकनिकल शो टाइम फेंड्स आप लोग जानती है कि आज कल हमें आफिस में कितना जादा काम करना पड़ता है घंटो घंटो लैप्टॉप और पी-सी के सामने हमें बैठे रहना पड़ता है ऐसे में हमें प्रॉलम हो जाती है बैक निस्कोमेट ब्रांड का एक इन्फररेट लैम पाता है जिसका मॉडल नंबर है आई और जीरो वन ये पेंड रिलीफ में काफी यूसफुल है और घर पे ही काफी इसली इससे आप पेंड रिलीफ ले सकते हैं निस्कोमेट ब्रांड काफी लंबे टाइम से मेडिकल एंट हुआता है तो यह जो कॉलर बोन है वो फैक्चर होगई थी वह तो ठीक हो गई लेकिं नहीं गया पेंद अभी वी बना रहाता है गर्मी के मौसम में बिलकुल भी नहीं होता है लेकिन जैसे सर्दियां आना शुरू होती है पेन आना शुरू हो जाता है और जैसे सर्दियां बढ़ती आती है पेन भी बढ़ना शुरू हो जाता है और इतना ज़्यादा पेन होता है कि मेरा हाथ भी फिर उपर नहीं उठ पाता है उसके लिए फिर काफी सारे treatment मुझे करने पड़ती है कपड़ा प्रेस से गरम करके उसको सिकाई करनी पड़ती है heater कभी-कभी heater से करता हूँ या फिर मसाजर आती है heating वाले उनसे pain को ठीक करने की कोशिश करता हूँ बहुत जादा problem हो जाती है तो सर्दियां शुरू हो गई है तो फिर मैंने ये काफी इसके बारे में सुना था infrared lamp तो इसको मैंने purchase किया है और इसको मैंने एक-दो दिन use करके भी देख लिया है काफी जादा इससे relief मिल रहा है pain में और काफी बढ़िया भी ये लग रहा है तो चलिए इसकी unboxing करके मैं आपको दिखा जाता हूँ कि इसके box में हमें क्या-क्या मिल जाता है फिर इसको मैं आपको operate करके भी रिखाऊँगा इसके सारे features भी बताऊँगा कि किस तरीके से आप इसे easily operate कर सकते हैं और easily इसके थुरू आप pain relief ले सकते हैं तो friends यह हमें इस तरीके की box packing में मिल जाता है पैकिंग इसकी काफी बढ़िया दी गई है निसको की यहां पर आपको branding मिल जाती है यहां पर इसका यह model number mention किया गया है IR01 यहां पर इसके कुछ features mention किये गए है output 150 watt का output यह देता है 3 level electronic timer इसमें मिल जाता है मतलब timer लगा कर आप इसको on off कर सकते हैं 3 level adjustable power मिल जाती है मतलब आप इसकी heat को control कर सकते हैं automatic switch off function इसमें मिल जाता है तो यह भी अच्छी बात है तो चलिए फटाफट से कर लेते हैं इसकी unboxing तो box open करते ही इसमें हमें कुछ paper work मिल जाता है एक हमें यहाँ पर thank you card मिल जाता है Ashok Enterprises की तरफ से Ashok Enterprises I think इनके इस brand के honor है एक हमें इसकी user guide मिल जाती है एक इनका हमें और catalog इसमें मिल जाता है जिसमें इनके सारे जो product हैं वो यहाँ पर दिखाए गए हैं तो काफी सारे जो medical equipment हैं यह manufacture करते हैं यहाँ पर इनकी website भी mention की गई है www.niscomet.com तो website भी आप इनकी visit कर सकते हैं Ashok Enterprises के नाम से इनका YouTube channel भी है तो वहाँ पर भी आप इनके सभी जो product हैं उनकी details देख सकते हैं उनके video घरा आप वहाँ पर देख सकते हैं कि वो किस तरीके से use किये जाते हैं चलिए इसको रखते हैं side में और यहाँ पर हम निकालते हैं इस lamp को तो यह इस तरीके की हमें packing में मिल जाता है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यह काफी बढ़िया lamp जो हमें देखने को मिल जाता है और यहां पर जो है इसकी वायर भी हमें इसमें काफी बड़ी वायर दी गई है तो काफी लंबी वायर इसमें दी गई है करीब 2 मीटर की यह हमें वायर की लेंथ इसमें मिल जाती है इसकी build quality के बारे में अगर बात करें तो इसकी build quality भी काफी बढ़िया दी गई है, यहाँ पर जो मैं wire मिलती है, तो यह भी काफी अच्छी quality की wire दी गई है, और काफी अच्छी plastic का यह बनाया गया है, देखने में भी यह काफी अच्छा लग रहा है, और यहाँ पर इसमें हमे बल्व इसके अंदर ये लगा हुआ होता है और अगर ये बल्व खराब हो जाता है तो आप यहां से इनसे ही आप दूसरा बल्व ये मगा सकते हैं तो चलिए इसको मैं लगा देता हूँ तो काफी एजिली आप इसको निकाल सकते हैं और इसको आप लगा सकते हैं और देखी इसको आप एड़िस्ट भी कर सकते हैं तो जहां पर भी आप इसको सेट करना चाहते हैं वहां पर यह सेट हो जाएगा यहां पर इसका हमें एक controller मिल जाता है, यहां पर इसमें निस्को की branding की गई है, यहां पर हमें एक on off का button दिया गया है, तो इसके तुरू यहीं से हम इसे on या off कर सकते हैं, चार हमें यहां पर LED indicator दिये गए हैं, जो की कम या जदा heat को दिखाते हैं, कितनी कम heat है, कितनी जदा heat है, वो आप यहां से देख सकते हैं, और उसके according आप यहां पर heat को set कर सकते हैं, काम याज़ादा कर सकते हैं इस on off की बटन का ही use करके एक हमें यहाँ पर black color का बटन मिल जाता है जिससे हम यहाँ पर timer लगा सकते हैं तो 10 minute 30 minute और 40 minute का time हमें यहाँ पर set कर सकते हैं और यहाँ पर जो यह timing mention की गई है इसके अंडर में LED lights on हो जाती है जो भी हम time यहाँ पर select करती है तो इसके according हमें पता लग जाता है कि हमने कितना time set किया है और उतने time के बाद ही यह जो lamp है वो automatic off हो जाता है तो चलिए अब इसको on करके मैं आपको दिखाता हूँ कि किस सरीके से यह work करता है तो यहाँ पर आप देखेंगे मैंने इसका प्लग है वो switchboard में लगा दिया है और इसको यहाँ से मैं on करता हूँ तो देखिए on करते ही यह on हो जाता है और instant यह heat हो यह तो एकदम instant गर्म होना शुरू हो जाता है और फिर आपको जहाँ पर भी इससे इसकी जो सिकाई करनी है वहां से आप कर सकते हैं और यहाँ पर अगर मैं button में दिखा हूँ तो इस time यह सबसे जादा heat पर है मतलब इसकी जो maximum heat है वो है अब मैं इसको अगर करता हूँ तो यह थोड़ी सी heat इसकी कम हो जाती है इससे और कम हो जाती है इससे और कम हो जाती है वो आप यहाँ पर clear देख पा रहे होंगे चलिए फिर से मैं heat को बढ़ा देता हूँ अच्छा फिर यह off हो जाता है तो फिर से on करते हैं तो यह maximum heat पे on हो गया है हमें heat को कम करता हूँ थोड़ा और कम थोड़ा और कम तो यहाँ पर यह इसकी minimum heat है और जैसे होता है हम heater वगरा से हम सिकाई वगरा करती है तो हमारी पूरी face ऐसा लगता है हमारा face burn हो जाएगा बहुत तेज इसमें heat होती है लेकिन इसमें काफी अच्छी heat आ रही है और बिल्कुल ऐसा irritate वाली नहीं है तो अगर आप देखेंगे में एक बार light off करके आपको दिखाता हूँ कि यहाँ पर timer का set का button है और यहाँ पर आप देखेंगे आपको light नजर आ रही होगी और मैं timer जैसे button दबाँगा तो यह light जो होना शुरू हो जाएगी तो यह 20 minute 30 minute पे आ गया है यह 40 minute पे आ गया यह 10, 30 और यह 40 और यहाँ पर आप heat देख सकते हैं heat की indicator यह वाला है तो यह भी move करता है तो देख सकते हैं friends ही काफी बढ़िया तरीके से work कर रहा है तो friends काफी बढ़िया यह infrared pain relief lamp है अभी मैंने इसको सामने क कि तरफ किया हुआ है तो इसकी जो heat मुझे बिल्कुल भी नहीं आ रही है और जैसे ही मैं अपनी तरफ करता हूं तो इसकी heat मुझे फीलोना शुरू हो जाती है और जो heat है वो irritate नहीं कर रही है मैं सामने अगर देख भी रहा हूं तब इससे मुझे कोई problem अतनी ज़्याद नहीं हो रही हो काफी जदा वैसे heat में आ रही है लेकिन irritation heat में बिल्कुल भी नहीं है जैसे कि हम कपड़ा गरम करके उससे हम सिकाई करते हैं तो वह कपड़ा जदा गर्म हो जाए तो हमारी skin को burn कर सकता है या फिर heater से अगर हम सिकाई करते हैं तो वह भी हमारी जो skin है उसको burn करता है लेकिन इसमें ऐसी चीज नहीं है और यहां पर हम इसको पकड़कर अगर देखते हैं तो यह गरम तो है लेकिन बहुत ज़्यादा गर्म यह नहीं है लेकिन यह जो इसका लेम पर यह बहुत ज़्यादा गर्म हो जाता है और इस पर हमें इससे बचके रहना है इस पर यहां से पर भी थोड़ा बहुत पुरा है लेकिन इतना नहीं हो रहा है कि हमाए कोई नुकसान उससे हो जाए तो काफी रिलक्स वाली जो हीट है वह इससे हमें मिल रही है काफी अच्छा लग रहा है तो बस यह कि मेरे जब सोल रहा है पेन हुआ करेगा तो इसको गरम करके इसको इस तरीके से सिकाई कर सकता हूं या इसको कहीं में फिट करके वापर भी बैठ सकता हूं तो काफी बढ़िया वैसे यह लग रहा है और सबसे अच्छी बात है कि इसको आप अच्छी बात है इसको इस तरीके से कर सकते हैं तो इसको इस तरीके से कर सकते हैं तो फैंस के अंडर में ही रहता है तो लेटेस्ट प्राइज आप देख सकते हैं लिंक में आपको डिसक्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा तो आप वहां से चेकाउट कर सकते हैं Amazon फिलिपकार्ट सब जगह यह आपको मिल जाएगा मैंने भी से Amazon से ही पर्चेस किया है तो फ्रेंट्स आज की वीडियो में फलाल इतना ही अगर इस लेंप के वारे में आपका कोई क्वेश्चन है कोई डावट है तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आप मुझसे पूछ सकते हैं उम्मीद करता हूँ वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए शेयर कर दीजिए अगर आपने पहली बार हमारे चैनल पर विजिट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर द बाइब बाइब